Hello everyone, welcome to Agriculture and GK. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से Arunachal Pradesh Public Service Commission Agriculture Development Officer के क्वेश्चन पेपर के बारे में डिस्कस करूंगा। दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश में Agriculture Development Officer की रिक्रूटमेंट 2017 में आई हुई थी, उसके बाद अब इसकी वैकेंसी आई हुई है। तो जानते हैं कि 2017 में इसका पेपर कैसा आया था। दोस्तों, ये पेपर आपको आइडिया देगा इस बार की तैयारी करने में, तो आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से Agriculture के जो पेपर आते हैं दोनों, फर्स्ट और सेकंड, वो डिस्कस करने वाला हूँ। और दोस्तों, एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी तरह की यूजफुल वीडियोस मिलती रहेंगी। तो शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, पहले हम बात करेंगे पेपर फर्स्ट के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, पहले उसे पढ़ लेते हैं। दोस्तों, जो आपका पेपर फर्स्ट होता है, इसमें जो टाइम होता है वो आपके पास होता है 3 घंटे का। मैक्सिमम मार्क्स इसमें होते हैं 100 और पेपर आपका आता है डिस्क्रिप्टिव टाइप का। पेपर आपका जो है डिस्क्रिप्टिव होता है। क्वेश्चन नंबर 1 है दोस्तों आपका, write short notes on any 5। इसमें में से किसी 5 के ऊपर आपको जो है शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। इसमें आपका क्या है, minimum tillage, bio fertiliser, photoperiodism, cole crops, rainfed cropping, crop associated weeds, land equivalent ratio, cultivated species of citrus. Question number 2 है क्या, why are the production and productivity of crop of Arunachal Pradesh low. इसके जो है आपके 5 नंबर हैं। और इसी का पार्ट बी क्या है, what measure will you suggest to increase the productivity of crops in Arunachal Pradesh. इसके 5 मार्क्स हैं। नेक्स्ट है आपका इसमें Arunachal Pradesh is the default organic, explain. इसके 5 नंबर हैं। कुल आपके इसमें जो है 15 नंबर हैं इस क्वेश्चन के। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका दोस्तों, इसके भी जो है 15 नंबर रहेंगे। इसमें थ्री ए है, what do you understand by sustainable agriculture. Three B, compare it with intensive agriculture. और आपका थ्री सी क्या है, discuss in detail the management practices of sustainable agriculture. तो दोस्तों, इनके जो है आपको थ्योरी इनकी अगर आपको तैयार होगी तो आप इन्हें अच्छे से कर ले जाओगे। इनको आपको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, तभी आप इनको कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 4, define evapotranspiration. Four B, what are the factor affecting evapotranspiration. और आपका फोर सी क्या है, how is the crop production affected by evapotranspiration. इसके भी दोस्तों 15 नंबर हैं। क्वेश्चन नंबर 5 आपका क्या है, 5 का ए क्या है, the state the commercial cultive-, cultivar of pineapple. Pineapple की जो कल्टीवर है इसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। और फाइव बी क्या है दोस्तों, write on the system of planting of propagules of pineapple indicating the plant population per unit area. और आपका फाइव सी क्या रहेगा, discuss on the measure to combat non uniform flowering in pineapple. इस क्वेश्चन में टोटली जो है पाइनएप्पल के बारे में आपको डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है आपका, define oxidative photophosphorylation and photophosphorylation. Next क्या है इसी में, distinguish between cyclic and non cyclic electrons transfer process of photosynthesis. इसी में सी क्या है, outline the mechanism of opening and closing of stomata with reference to potassium ion transport mechanism. Question number 7 क्या है दोस्तों, define mass selection. Seven B क्या है, describe the procedure of mass selection in brief. Seven C क्या रहेगा, discuss the merit and demerit of mass selection. ये क्वेश्चन आपको जो है पॉइंट टू पॉइंट लिखने पड़ेंगे, इसमें आप बनाकर नहीं लिख सकते हो। अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो आपको इसमें पॉइंट टू पॉइंट लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 8 क्या है, 8 का जो ए है, differentiate, differentiate between the following fertiliser and biofertiliser, texture and structure, integrated nutrient management I N M and integrated plant nutrient supply I P N S. Question number eight B क्या रहेगा दोस्तों, दोस्तों आपका, comment on soil test based nutrient recommendation for crop and their adoption by farmers. Eight C क्या है क्वेश्चन दोस्तों, how does soil acidity affect the crops. तो ये क्वेश्चंस आए हुए थे APPSC ADO के पेपर फर्स्ट में। अब दोस्तों जानेंगे पेपर सेकंड के बारे में कि वो कैसा आता है। तो पेपर सेकंड में दोस्तों आपका जो है डिस्क्रिप्टिव ही रहता है। इसमें आपके पास टाइम होता है करने के लिए 3 घंटे का। मैक्सिमम मार्क इसमें दोस्तों 100 रहते हैं। और इसमें क्वेश्चन कैसे आते हैं, इसमें दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका, illustrate the symptom aetiology, perpetuation, disease resistance and chemical management of rust of wheat. इसके आपके 10 नंबर हैं। इसी में दोस्तों बी है क्या, write the most distinguishing symptom along with the causal organism of following diseases, late blight of potato, white rust of crucifer, citrus greening, fire blight of apple, bacterial leaf blight of rice. इनके बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 2 क्या है इसमें, write a brief note on the following, what is virus, describe the describe its morphology and nucleic acid composition.
सेकंड का बी क्या है दोस्तों, 5 इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बैक्टीरिया आपको लिखने पड़ेंगे। सेकंड का सी क्या है, एंटीबायोटिक्स वर्सेस फाइटोलैक्सिन के बारे में आपको लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्या है, D A S ELISA. Next क्या है आपका दोस्तों, horizontal resistance versus vertical resistance के बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है दोस्तों आपका, describe the nature of damage and management practices of the following insect pest. इसमें क्या है दोस्तों आपका, yellow stem borer, banana pseudo stem weevil, potato tuber moth, pulse bruchid, gram dhurra, brinjal fruit and shoot borer. Question number 4, describe the symptoms of nematode disease of rice and pineapple. इसके 10 मार्क्स हैं। आपका 4 का बी क्या है, discuss in detail nematode management practices. इसके 10 मार्क्स हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है आपका, define agricultural economics, what is the difference different division of agriculture economics, state the subject of agriculture economics. इसके आपके 20 मार्क्स हैं। Question number 6, enumerate the principle involved in farm management decision, how can agriculture marketing cooperative help in better farm management. इसके आपके 20 मार्क्स रहेंगे। Question number 7, analyse the step of extension education process, show how the extension teaching method are classified into different categories, describe two extension teaching method from each category along with the area of their application. इसके भी आपके 20 मार्क्स रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 क्या रहेगा दोस्तों आपका, to increase agricultural production through mechanisation, suggest your recommendation in view of latest development of farm implements and machineries. इसके आपके 6 मार्क्स हैं। इसी का दोस्तों बी पार्ट क्या है, what is the post harvest technology, what is primary and secondary processing, explain in brief with various food preservation techniques. इसके आपके 8 मार्क्स हैं। इसी का पार्ट सी क्या है, what is the sequence of water erosion, under what condition drop slip way are constructed, what are the purpose of bunds. इसके आपके 6 मार्क्स हैं। तो दोस्तों ये थे क्वेश्चन पेपर जो कि Arunachal Pradesh पब्लिक सर्विस कमीशन का जो एग्ज़ाम होता है Agriculture Development Officer का, उसके पेपर्स थे। दोस्तों अगर आप इसी तरह की वीडियोस चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको अरुणाचल प्रदेश से जुड़ी हुई जॉब की अपडेट्स और इसके कॉम्पिटिटिव एग्जाम की वीडियोस मिलती रहेंगी। Thanks for watching, best of luck to all of you.